Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है श्रोडिंगर इक्वेशन और इसे हिंदी में कहा जाता है श्रोडिंगर समीकरण। तो भाई ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि इसके बिना क्वांटम मैकेनिक्स अधूरी है। अगर ये हमारे पास इक्वेशन ना होती तो आप जो भी हम क्वांटम मैकेनिक्स की हेल्प से काम कर रहे हैं वो हम नहीं कर पाते। तो भाई ये थ्योरम दी थी erwin schrödinger ने 1925 में, इन्होंने ये थ्योरम लिखी थी, 1926 में पब्लिश की और नोबेल प्राइज मिला इसके लिए भाई 1933 में। तो भाई मेहनत करने के बाद भी वेट करना पड़ता है, इमीडिएटली रिजल्ट जरूरी नहीं है कि हमेशा मिले। तो भाई श्रोडिंगर ने ये इक्वेशन तो दी थी, इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट भी सोचा था जो कि एक थॉट एक्सपेरिमेंट था, मतलब हमारा प्रैक्टिकली एक्सपेरिमेंट नहीं था, उसको बोला जाता है schrodinger cat. उसके बारे में कभी बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो ये एक्सपेरिमेंट भाई बहुत ही फेमस हुआ था जो कि रियल में कभी पॉसिबल नहीं हुआ, लेकिन सिर्फ एक थॉट एक्सपेरिमेंट था और ऐसा एक्सपेरिमेंट कि भाई आदमी का दिमाग घुमा दे कि क्या होगा इस एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट में। तो भाई श्रोडिंगर भाई इतना फेमस साइंटिस्ट था कि इसको दुनिया जान की यूनिवर्सिटी से ऑफर आए थे। जब इसको नोबेल पुरस्कार मिला तो इसने तीन चार अच्छी अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया, जैसे कि Oxford university, Princeton university, university of Vienna. तो भाई इसको इंडिया की एक यूनिवर्सिटी जो कि है इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, वहां से भी इसके पास ऑफर आया था और इसने एक्चुअल में वो ऑफर एक्सेप्ट कर लिया था, लेकिन वर्ल्ड वॉर की वजह से ये वहां पर जा नहीं पाया, वहां पर ज्वाइन नहीं कर पाया। अगर भाई ये एक्चुअल में ज्वाइन कर चुका होता तो क्या पता हमारी यूनिवर्सिटीज के हालात कुछ और होते, because ये बहुत ही टॉप लेवल का साइंटिस्ट था तो कुछ ना कुछ तो अच्छा काम करता ही करता। तो अब क्या होता है श्रोडिंगर इक्वेशन, इसके बारे में बात करते हैं, क्या जरूरत पड़ी थी हमें श्रोडिंगर इक्वेशन की। तो भाई जब भी हम क्वांटम मैकेनिक्स की बात करते हैं तो हम क्लासिकल मैकेनिक्स की बात जरूर करते हैं। क्लासिकल मैकेनिक्स में हमारे पास क्या था और क्वांटम मैकेनिक्स में हमारे पास क्या है। तो भाई क्लासिकल मैकेनिक्स में हमें जब भी कोई इक्वेशन सोल्व करनी होती है तो हम क्या करते हैं, हम पहले एक फोर्स की इक्वेशन लिख लेते हैं, जितना भी हमारे पास फोर्स होता है F equal to M A, इसको हम लिख लेते हैं D P by D T, इसको बोलते हैं हम न्यूटन का सेकंड लॉ या इक्वेशन ऑफ मोशन। ये हमारे पास आ जाती है तो हम भाई आधे से ज़्यादा सवालों के जवाब दे देते हैं क्लासिकल मैकेनिक्स में। लेकिन क्वांटम में हमारे पास इक्वेशन ऑफ मोशन तो कोई है ही नहीं अभी तक। तो जैसे क्लासिकल मैकेनिक्स में हमारे पास एक इक्वेशन ऑफ मोशन है, वैसे ही इक्वेशन ऑफ मोशन क्वांटम में बनाई गई है जिसका नाम है हमारा श्रोडिंगर इक्वेशन। तो जैसे क्लासिकल में न्यूटन की इक्वेशन हमारे सारे काम सॉल्व कर देती थी, वैसे क्वांटम में श्रोडिंगर इक्वेशन हमारे आधे से ज्यादा काम कर देगी। श्रोडिंगर इक्वेशन नहीं है तो भाई बहुत सी चीजें पॉसिबल ही नहीं है क्वांटम मैकेनिक्स में हमारे लिए सोल्व करना। तो श्रोडिंगर इक्वेशन क्या हो जाएगी, ये एक तरह से जैसे हमारे पास क्लासिकल मैकेनिक्स में न्यूटन इक्वेशन है, ये उसका क्वांटम काउंटर पार्ट बन जाएगी जो हम क्वांटम में यूज करने वाले हैं। तो श्रोडिंगर इक्वेशन बताता है क्या है, श्रोडिंगर इक्वेशन बताता है कि जो हमारा wave function है वो टाइम के साथ कैसा बिहेव करेगा। सपोज मेरे पास एक wave function है साइन जो किसी पोजीशन एक्स पर है और मैं टी इक्वल टू जीरो पर बात कर रहा हूँ, उसी wave function को मैं कुछ टाइम के बाद देखूं तो उसके पास एक पोजीशन तो होगी होगी, वो एक टाइम भी आ जाएगा। तो टाइम के साथ जो चेंजेस आएंगे हमारे wave function में उसको डील करता है श्रोडिंगर इक्वेशन। तो फॉर्मूला बनाते हैं श्रोडिंगर इक्वेशन का। तो भाई आप लोगों ने hamiltonian operator पढ़ रखा है। hamiltonian operator होता है कि सपोज हमारे पास जो टोटल एनर्जी है किसी भी सिस्टम के लिए वो क्या होती है, kinetic energy plus potential energy.
इसी को बोलते हैं हम hamiltonian operator. काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला होता है हमारे पास P square divide by two M. Potential energy को हम लोग वी से लिखते हैं, तो ये हो जाता है टोटल हमारा hamiltonian operator. तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, सपोज हमारे पास कोई भी मास एम है जो किसी पोटेंशियल we में रखा गया है, तो टोटल एनर्जी हमारे पास क्या होती है, ये हो जाती है P square by two M plus V. इसको दिखाते हैं एच कैप से, ये होता है हमारा hamiltonian operator. तो अब इस hamiltonian operator की हेल्प से हम बनाते हैं श्रोडिंगर इक्वेशन। तो भाई आप लोगों ने आइगन वैल्यू इक्वेशन पढ़ी थी। आइगन वैल्यू में हमारे पास क्या होता है, सपोज हमारे पास कोई भी फंक्शन एक्स है, उसके ऊपर अगर हम कोई ऑपरेटर लगाते हैं ए और वो फंक्शन हमारा रिपीट हो जाए और कोई भी एक लैम्डा वैल्यू आ जाए, उसको हम बोलते हैं eigen value eigen function equation. तो यहाँ पर हमारा ऑपरेटर क्या है, यहाँ पर हमारा ऑपरेटर हो रहा है hamiltonian operator. हमने क्या किया, साई पर hamiltonian operator लगाया और एक एनर्जी वैल्यू आ गई ई, तो ये हमारा wave function रिपीट रह गया। तो यहाँ हम बोल सकते हैं ई जो है वो हमारी आइगन वैल्यू किसकी, hamiltonian operator की, किसी wave function साई के लिए। अब हम एच का मान पुट कर देते हैं। एच क्या है हमारा, kinetic energy plus potential energy, तो ये हो जाएगा kinetic energy P square divide by two M plus potential energy हमारी वी, और ये हमारा साई एज इट इज रह गया, और ये आ गया हमारा ई साई। पी का मान होता है हमारे पास minus iota h cut del by del x. अब इसी को मैं पी स्क्वायर लिखूंगा तो ये हो जाएगा हमारे पास minus h cut square del square by del x square. अब भाई यहाँ पर माइनस में कंफ्यूज नहीं होना कि ये माइनस साइन कैसे हो गया। माइनस का स्क्वायर करने से हमारे पास प्लस आता है, लेकिन यहाँ पर आइटा स्क्वायर भी है, ये माइनस हमारा आइटा स्क्वायर से आ रहा है। तो यहाँ पर जब पी स्क्वायर की वैल्यू पुट करते हैं तो हमारे पास ये फॉर्मूला बन जाता है minus h cut square divide by two M, और यहाँ पर जो ये हमारा सेकंड डेरिवेटिव था ये हमारा एज इट इज आ गया, प्लस वी साई आ गया, और ये हमारा ई साई एज इट इज आ गया। अब आप देख सकते हैं कि इस पूरी इक्वेशन में कहीं पर भी टाइम का जिक्र नहीं है। तो जिस इक्वेशन में टाइम का जिक्र ना हो उसको हम बोलते हैं टाइम इंडिपेंडेंट इक्वेशन। तो ये हमारे पास एक वर्जन आ जाएगा श्रोडिंगर इक्वेशन का, कौन सा, टाइम इंडिपेंडेंट वर्जन। तो ये क्या बोल देंगे हम इसको, टाइम इंडिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन। तो जब भी आपके पास कोई wave function हो जो टाइम पर डिपेंड ना कर रहा हो तो उसको सोल्व करने के लिए हम ये वाली इक्वेशन यूज करेंगे। ये इक्वेशन को आप अच्छे से समझ लें, याद कर लें, because पूरी क्वांटम मैकेनिक्स में अब ये इक्वेशन बार बार यूज होने वाली है। अब इसी तरह से अगर हम टाइम डिपेंडेंट वाला फॉर्मूला लिखना चाहें तो हमारे पास क्या होता है, हमारे पास है एच साई बराबर ई साई। एच का फॉर्मूला हमें पता है भाई, kinetic energy plus potential energy, kinetic energy P square by two M plus potential energy हमारे पास वी, साई हमारा एज इट इज रह जाएगा। और जब भी हम ई का फॉर्मूला लिखें टाइम डिपेंडेंट, तो ये मैंने जब आपको एनर्जी ऑपरेटर बताया था वहां बताया था कि iota h cut del by del t होता है टाइम के रिस्पेक्ट में। तो यहाँ पर मैं ई का मान पुट कर देता हूँ तो वो हो जाएगा iota h cut del by del t और साई हमारा एज इट इज रह जाएगा। तो ये हमारे पास फॉर्मूला बन जाएगा kinetic energy plus potential energy, और यहाँ पर मैंने ई का मान पुट कर दिया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा टाइम आ गया। तो जब भी हमारी इक्वेशन में टाइम का जिक्र आ जाए तो हम क्या बोलेंगे कि ये हमारी टाइम डिपेंडेंट इक्वेशन है। तो ये श्रोडिंगर इक्वेशन का हमारे पास सेकंड वर्जन आ गया, कौन सा, टाइम डिपेंडेंट वाला, क्योंकि यहाँ पर हमारी इक्वेशन टाइम पर डिपेंड कर रही है। तो जब भी हमें wave function दिया हो साई, जो कि फंक्शन हो किसका, टाइम का, तो हम ये वाली इक्वेशन यूज करेंगे, कौन सी, time dependent version of Schrodinger equation. तो भाई आप देख सकते हैं कि यहाँ पर सारी बातें किसमें हो रही है, एक्स में। यहाँ पर हम वाई जेड की बात नहीं कर रहे हैं, तो ये क्या हो जाएगी हमारी वन डी इक्वेशन। इसी तरह से हम थ्री डी इक्वेशन बना सकते हैं। तो हमारे पास अल्टीमेटली है क्या, हमारे पास है एच साई is equal to E psi. इसको बोलते हैं हम आइगन वैल्यू इक्वेशन। एच का मान पुट करते हैं, वो क्या होता है, P square divide by two M plus V, यही होता है ना kinetic energy plus potential energy. Psi हमारा एज it is, ई का मान ई लिख लेते हैं एक बार हम साई। तो पी स्क्वायर का मान जब पुट करते हैं तो वो आता है हमारे पास minus h cut square divide by two m d square psi by d x square plus v psi बराबर ई साई। ये होता है हमारा वन डी के लिए। जब मैं इसको थ्री डी में लिखूंगा तो वो हो जाएगा minus h cut square divide by two m, तो आ जाएगा हमारे पास d square by d x square plus d square by d y square plus d square by d z square, और ये हमारा psi plus v psi is equal to E psi. अब इस बार जो हमारा साई है वो सिर्फ एक्स का फंक्शन नहीं है, वो हमारा फंक्शन है किसका, एक्स वाई एंड जेड का। तो ये हो गया हमारा थ्री डी वर्जन। अब ये होता है हमारा लाप्लास ऑपरेटर, इसको आप लिख सकते हैं डेल स्क्वायर। तो सिंपल सी इक्वेशन बन जाएगी हमारे पास minus h cut square divide by two m del square psi plus v psi is equal to E psi. तो ये हो जाएगी हमारी श्रोडिंगर इक्वेशन किसके लिए, थ्री डी wave function के लिए। अब हमारे पास एक कंसेप्ट आता है छोटा सा फ्री पार्टिकल का। अब फ्री पार्टिकल क्या है भाई, फ्री पार्टिकल एक आजाद परिंदा है जो अपनी मस्ती में घूम रहा है, जिसको कोई रोक नहीं सकता, मतलब उसके ऊपर कोई भी किसी भी तरह का फोर्स नहीं है, फोर्स हमारे पास जीरो है। तो आप लोगों ने भाई क्लासिकल मैकेनिक्स में फॉर्मूला पढ़ा होगा, जब हमारे पास फोर्स हो और उससे हमें पोटेंशियल निकालना हो तो उन दोनों के बीच में एक रिलेशन होता है F is equal to minus D V by D x. तो ये फॉर्मूला होता है हमारा क्लासिकल मैकेनिक्स में। ये फॉर्मूला हमारा क्वांटम में भी वैलिड है। क्वांटम में हम क्या करेंगे, क्वांटम में हम इस पर एक्सपेक्टेशन लगा देंगे, ये हमारा क्वांटम में आ जाएगा ये फॉर्मूला। तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने क्लासिकल मैकेनिक्स का जो फॉर्मूला था वहां पर हमने एक्सपेक्टेशन लगा के क्वांटम में बना लिया। तो ये यहाँ पर हमने किसका यूज किया, यहाँ हमने यूज किया अर्नफेस्ट थ्योरम का। अब यहाँ पर अगर हमारे पास कोई फ्री पार्टिकल है, मतलब उसके ऊपर कोई भी किसी भी तरह का फोर्स नहीं है, तो फोर्स यहाँ पर जीरो आ गया। तो यहाँ पर जब आप पोटेंशियल की वैल्यू निकालोगे तो वो भी हमारे पास जीरो आ जाएगी, मतलब फोर्स नहीं है तो हमारे पास पोटेंशियल भी नहीं है। तो हमारे पास ये वाला पार्ट यहाँ पर जीरो हो जाएगा और हमारे पास इक्वेशन आ जाएगी minus h cut square divide by two m d square psi by d x square is equal to E psi. तो ये हमारे पास इक्वेशन बन जाती है किसके लिए, फ्री पार्टिकल के लिए। हमने किया क्या, हमने सिर्फ पोटेंशियल वाले पार्ट को जीरो कर दिया, क्योंकि हमारा पार्टिकल फ्री था, उसके ऊपर किसी भी तरह का कोई भी फोर्स नहीं है, वो आजाद अपनी मस्ती में घूम रहा है। तो ये था हमारा आज का छोटा सा टॉपिक। हमने क्या किया, हमने पढ़ा श्रोडिंगर इक्वेशन, टाइम डिपेंडेंट और टाइम इंडिपेंडेंट, और हमने बात की फ्री पार्टिकल के बारे में जिसके ऊपर पोटेंशियल जीरो होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।